एवरीवन, कैसे हैं आप सब? हम लोगों ने Atal bridge, आधी वीडियो मैंने फ़र्स्ट पार्ट में डाल रखी है, सेकंड पार्ट ये रहा। तो Atal bridge में हम एंट्री करते हैं, ये एंट्री पॉइंट है और उसके सामने ही सीधे यहाँ पर टिकट के लिए बनाया हुआ है। तो टिकट लेते हैं, टिकट हम सबकी लगी, सिर्फ़ एक साल के बच्चे की नहीं थी, बाकी हम तीनों की टिकट लगी यहाँ पर। और टिकटें जो हैं ब्लैक में बिकने बिक रही थी उस दिन, क्योंकि भीड़ बहुत थी, संडे का टाइम था, लोग घूमने आए थे और नेक्स्ट डे इलेक्शन भी था, तो शायद उस वजह से भी काफ़ी लोग आए हुए थे अहमदाबाद के लिए। तो ये देखिए एंट्री जैसे ही करी तो हमने सामने देखा ये ब्रिज, Atal bridge बहुत ही देखने में बहुत सुंदर लग रहा था। हम दिन में नहीं आ पाए, लेट हो गए थे, तो शाम का ही ये नज़ारा है। और देखिए हम अब एंटर करते हैं, भीड़ इतनी ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा थी, तो हम तो आधे ब्रिज देख के ही अब हम रिटर्न ले लिया हम लोगों ने, बस थोड़ा ही देखा है। अब यहाँ अंडरग्राउंड रिटर्न के लिए नीचे सीढ़ियाँ भी बनी हुई थी, तो वहीं से देखिए अब हम नीचे उतर रहे हैं। और लोगों की भीड़ इतनी थी, कोई हिसाब नहीं था कि कितने लोग ब्रिज में चढ़ रहे हैं, कितने नहीं चढ़ रहे हैं। मोरबी ब्रिज के बाद, हादसे के बाद तो ये ध्यान स्पेशली रखना चाहिए था, लेकिन यहाँ नहीं था ये सिस्टम। बड़ा ही अजीब लगा क्योंकि इतनी असंख्य भीड़ थी कि, कि जिसका हिसाब नहीं था, इसलिए हम बहुत अंदर तक गए नहीं। हम तो सिर्फ दो तीन स्टेप के बाद ही हम लोग यहाँ नीचे सीढ़ियों से वापस उतरने लगे, क्योंकि छोटे बच्चे थे, इतनी भीड़ भाड़ में जाना सही भी नहीं है। और लोग सेल्फी पॉइंट आखिर में था जहाँ पे लोग खूब सेल्फियाँ वगैरह ले रहे थे, फ़ोटोज़ वगैरह ले रहे थे। लेकिन ये बहुत बड़ी मुझे ऐसा लगा कि कमी थी कि लोग बढ़ते ही जा रहे थे, ब्रिज में घुसे ही जा रहे थे, लेकिन कोई कंट्रोल नहीं था कि कितने लोग जा रहे हैं, कितने नहीं जा रहे। तो ये देखिए नीचे आ गए हैं। अब ये साबरमती रिवर है, इसके किनारे हम थोड़ी देर खड़े होते हैं, बड़ा अच्छा लग रहा था, बहुत से लोग थे। यहाँ पर साइकिलिंग भी करते हैं, फ्री में साइकिल मिलती हैं और लोग अक्सर इसका राउंड लगाते हैं साइकिल से। देखिए दूर से मैंने क्लिक लिया है ये ब्रिज का, Atal bridge का बहुत सुंदर लग रहा था, लाइटिंग तो बहुत अच्छी थी इसकी, इसकी शेप वगैरह भी बहुत अच्छी थी। तो वहाँ एंड तक तो नीचे उतरने का नहीं था, हमें वापस ही जिस तरफ से एंट्री है उसी तरफ से हमें नीचे भी उतरना होता है। तो वही थी कि भीड़ थी तो हम बहुत अंदर तक हम नहीं दिखा पाए, ना ही हम गए। उसके बाद अब हम रिटर्निंग वापस जाते हैं और सामने ही यहाँ पर खाने पीने के लिए शॉप्स वगैरह हैं। ये देखिए बाघ बकरी, टी वर्ल्ड और भी छोटे मोटे समोसे वगैरह, खाखरा फाफड़ा जो भी गुजराती फूड्स थे। बैठने की सीट थी, आराम से आप बैठ के खा सकते हो। बाकी सब चीज़ें तो यहाँ बहुत सस्ती थी। एक चाय थी जो बहुत महँगी थी, जो सिक्सटी थ्री रुपीज़ में एक कप चाय मिली और ठीक थी चाय भी पीने में। तो सब तरह के फूड आइटम थे यहाँ पर खाने पीने की के लिए। तो कोई अगर आपको भूख वूख लगी है हल्की फुल्की तो उसके लिए बहुत वैरायटीज़ थी। अब हम घुस जाते हैं इसके साइड में, यहाँ पर तो यहाँ पर था फ्लावर गार्डन, या साबरमती रिवर फ्रंट का फेमस फ्लावर गार्डन था।
फ्लावर प्लांट।
फ्लावर पॉइंट था, बहुत सारे वैरायटी ऑफ़ फ्लावर्स थे, लेकिन अंधेरा हो गया था तो कुछ बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं दिखाई दिया। ये फाउंटेन था, वैसे हम पहले यहाँ आ चुके हैं, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लगा, आगे तक हम नहीं गए, लेट भी हो रहे थे, घर वापस भी जाना था। तो बस हम थोड़ा सा हल्के से आगे तक जाने के बाद हम वापस आ जाते हैं। और ये देखिए उसी गार्डन से हल्का सा नज़ारा उसका भी है, Atal bridge का। बहुत सारे लोग यहाँ टहलने के लिए भी आते हैं, सुबह शाम घूमने के लिए भी आते हैं। देखिए तो साइड साइड से ये Atal bridge भी है, वहीं पर ही है तो लोग एक साथ हम दोनों चीज़ों को देख सकते हैं, फ्लावर पार्क को एंड प्लस आप Atal bridge को भी देख सकते हैं। तो आगे चलते हैं। यहाँ पर थी हमारा ग्रीन घूमते हमको मिली लेमन ग्रास तो हस्बैंड ने बोला चलो थोड़ा सा निकाल लेते हैं, देखते हैं हमारे गार्डन में उगती है नहीं। ले गए प्रॉपरली निकली नहीं। दो तीन डालियाँ हम इसकी ले गए लेमन ग्रास की घर में चाय बनाने के लिए, चाय वाय बनी तो नहीं इसकी। तो आगे चलते हैं, बहुत सारे, बहुत वैरायटी ऑफ़ प्लांट्स थे यहाँ पर। अच्छा लगा इन्हें देखने में, लेकिन इसको देखने के लिए दिन में आना ज़रूरी होता है, तभी आप प्लांट्स वगैरह को अच्छे से देख पाएँगे। लाइटिंग की वजह से बहुत सुंदर लग रहा था। तो आगे चलते हैं, आगे चलते चलते ये सब ब्रिज जो है साथ साथ में देखने में दिन में, रात में बहुत बहुत अच्छा लग रहा था लाइटिंग के साथ तो इसकी। और देखिए ऊपर से व्यू मैंने थोड़ा सा लिया है। ये रिवर फ्रंट पे अगर आप जाएँ तो ये ज़रूर देखिएगा। बहुत अच्छा है रिवर के पास में, बहुत अच्छा लगा है ahmedabad का फ़ेमस प्लेस है। तो देखिए अब हमारा ये कंप्लीट हो गया है, अब हम बाहर निकल रहे हैं। इतना ही था ये। देखिए सब जगह लोग फ़ोटोग्राफी वगैरह करवा रहे हैं रात में। वैसे ये दिन में बहुत सुंदर लगता है, लेकिन हम लोग लेट हो गए थे। तो देखिए ऊपर से व्यू बहुत सुंदर आ, आ रहा था। ये जो है दस बजे तक इसका विजिटिंग टाइम है, दस बजे के बाद ये बंद हो जाता है। तो दस दस बजे तक आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। देखिए पूरा व्यू है पूरा, अगर आप जाएं तो पूरा दिन आपको यहाँ लग जाएगा आराम से, क्योंकि दो तीन घंटे तो आपके फ्लावर पार्क में ही लग जाते हैं। और आप यहाँ जाएंगे तो कम से कम आधा एक घंटा आपका ब्रिज में लग जाता है। अगर आप फ़ोटो सेल्फी वीडियोस वगैरह बनाएं तो लगभग पूरा टाइम ही आप यहाँ पर स्पेंड कर सकते हैं। तो अब हम बाहर निकल जा रहे हैं। ये देखिए और आगे चलते हैं तो यहाँ पर और सारी शॉप्स वगैरह थी, डोसा डोसा जिनको डोसा खाना है, साउथ इंडियन खाना है, बहुत सारे अलग अलग तरह की ड्रिंक्स वगैरह थी और इवन यहाँ पानी पूरी भी थी। तो जो पानी पूरी के शौकीन हैं वो यहाँ पर पानी पूरी भी खा सकते हैं। तो दुकानों की खाने पीने की यहाँ कोई कमी नहीं थी। आप अगर आएँ तो यहाँ फूड का भी बहुत इंजॉय कर सकते हैं। इवन यहाँ पर कपड़े वगैरह की भी शॉप थी, तो खादी कपड़े वगैरह भी मिल रहे थे, उसकी भी शॉपिंग आप कर सकते हैं।
देखिए अब हम निकलते हैं बाहर घर की तरफ़, क्योंकि हम हो रहे हैं लेट हमारा, हम अब जाते हैं अपनी गाड़ी के पास जहाँ पर पार्क की गई थी और यहाँ पे बगल में एक शादी भी थी, रिसेप्शन था शादी का। तो वहाँ का भी मैंने थोड़ा सा कैप्चर किया, यहाँ पे इवेंट सेंटर है, इसलिए यहाँ रिसेप्शन वगैरह, शादियाँ वगैरह भी होती हैं। तो देखिए कितना सुंदर सजाया हुआ था इन लोगों ने। तो यहाँ शादी रिसेप्शन था। चलते हैं अब अपनी गाड़ी भगाते हैं क्योंकि हमें अब घर जाने में बहुत टाइम हो जाएगा, लेट हो जाएँगे और अब थक के हम, घूम के हम थक भी चुके थे। तो अगर आप गुजरात आएँ तो यहाँ एक बार ज़रूर घूमेगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। Okay, bye bye, take care. हम बाहर आ चुके हैं अपनी गाड़ी से, बैठ गए हैं और अब निकलने की तैयारी है। यहाँ रिवर फ्रंट पर एक इवेंट सेंटर भी है, वहाँ पर आप इंगेजमेंट वगैरह, शादियाँ वगैरह भी करवा सकते हैं, बहुत अच्छा था। तो यहाँ पे किसी की इंगेजमेंट थी, देखिए बहुत सुंदर सजाया हुआ था, मैंने थोड़ा सा कैप्चर कर लिया। अब हम निकलते हैं घर की तरफ़, अहमदाबाद को बाय बाय करते हुए। तो अगर आप एक बार गुजरात आएँ तो यहाँ पर देखना, घूमना मत भूलिएगा। और अहमदाबाद बहुत अच्छी सिटी है, नीट एंड क्लीन सिटी है, बहुत अच्छा प्लेस है।